हलो फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम लोग डीडियल में डिसकस करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्डेंट टॉपिक जिसका नाम है अराइवल ओफ ब्रिटिस इश इश इंडिया कंपनी यानि ब्रिटिस इश इश इंडिया कंपनी का इंडिया में आगमन 1488 में Cape of Good Hope की डिसकवरी हुई इसी के साथ यूरोप से इंडिया और बाकी इस्टर्न कंट्रीज के बीच में एक सी रूट इस्टेबलिश हो गया यूरोपियन कंपनीज ने तुरंत इस सी रूट के थूँ इस्टर्न कंट्रीज के साथ ट्रेडिंग करना शुरू कर दी क्योंकि Cape of Good Hope को बार्तिलों में डायस ने डिसकवर किया था जो कि एक पॉर्चुगल एक्स्प्रोडर था तो शुरुआत में इस सी रूट को बिसिकली पॉर्चुगल की कंपनीज नहीं यूज़ करना शुरू किया और बाग में आसपास की और भी यूरोपियन कंपनीज ने इस सी रूट के तुरू ट्रेडिंग करनी शुरू कर दी अब बाकी यूरोपियन कंपनीज की देखा देखी 31 दिसंबर 1600 में बिटियन के कुछ बिजिसमेन ने भी एक कंपनी बनाई जिसका नाम था Governor and Company of Merchants of London Trading with East Indies अब इतना लंबा नाम सुनकर आप लोग कन्फ्यूज मत हो बिसिकली इसी कंपनी को हम लोग British East India Company के नाम से जानते हैं इंडिया और दूसरी Eastern Countries के साथ ट्रेड करने के लिए British East India Company को Britain की महारानी Queen Elizabeth की पर्मिशन चागे थी तो वो तुरंत अपना स्कूटर उठा कर Elizabeth के पास पहुचे और एक Petition दिया और बताया कि East India Company कैसे इस Sea Route को यूज करके बढ़िया ट्रेड कर सकती है और बढ़िया प्रॉफिट बना सकती है Queen Elizabeth को उनकी बाद तुरंत समझा गए और East India Company को एक चाटर पास करके दे दिया चाटर मिलने के बाद East India Company बहुत खुश थी क्योंकि चाटर में 15 सालों के लिए East India Company को मोनोपली दे दी गई थी उन सारी कंट्रीज के साथ ट्रेड करने के लिए जो Cape of Good Hope के East में आते हैं और Strait of Megalan के West में इतनी सारी कंट्रीज के साथ ट्रेड करने की मोनोपली इसका मदलब किसी भी और बिटिश कंपनी को इन एरियाज में ट्रेड करने की पर्मिशन नहीं थी अब East India Company है तो एक कंपनी तो इसके अंदर बहुत सारे सर्वेंट्स थे क्लरक से लेके ऑफिसर्स तर जो रिपोर्ट करते थे एक गवर्नर को और ये गवर्नर रिपोर्ट करता था कोर्ट ओफ डरेक्टर्स को जिसमें 24 डरेक्टर्स होते थे कंपनी रिजिस्टर हो चुकी थी ट्रेडिंग के लिए पर्मिशन भी मिल चुकी थी इंडिया में एंटर करने के लिए फिर भी आठ साल लग गए यानि 1600 में इस्टब्लिश होने के बावजूत इस इंडिया कंपनी इंडिया में 1608 में पहुची इसका कारण था कि दूसरी युरोकियन देशों की जो ट्रेडिंग कंपनी थी इस्पेशली पोर्चुगीज इस्ट इंडिया कंपनी जो इंडिया में पहले से ही आचुकी थी वो नहीं चाहती थी कि कोई भी और नई कंपनी यहाँ पर आके उनको कॉंपिटिशन दे तो वो रास्ते में ही उनके साथ लड़ाई जगड़े और फाइट्स होती रहती थी फाइनली जैसे तैसे इस्ट इंडिया कंपनी 1608 में सूरत आ गई यहाँ पर आकर उसे समझ में आया कि यहाँ तक पहुंचना ही काफी नहीं था नेक्स चैलेंज उनका अलड़ी वेट कर रहा है और वो चैलेंज यह है कि इंडिया में मुगलो का साशन है और अगर ट्रेड में बढ़िया मुनाफ़ा करना है तो मुगलो को भी खुश रखना जरूरी है तो उस समय मुगल बादशा था जहांगीर और बिटेन में इलिजबेट की 1603 में ही मृत्यू हो चुकी थी तो अब जेम्स फर्स्ट का रूल चल रहा था तो इस्ट इंडिया कंपणी ने जेम्स फर्स्ट को बताया कि इंडिया में जहांगीर का रूल है और वो हमें यहां पर फैक्टरी फैक्टरी लगाने की कोई पर्मिशन दे नहीं रहा है और factory नहीं लगेगी तो हम लोग यहां पर trading का काम करेंगे कैसे तो James First ने कहा कि बेटा तुम जो है trading करने पर ध्यान दो इन सारी चीज़े मेरे उपर छोड़ दो factory के permission तो इसका बाब भी देगा तो 1615 में James First ने जहांगीर के दरबार में एक delegation भीजा इस delegation को lead कर रहे थे Sir Thomas Rowe Thomas Rowe तो यह मानी कि कसम खा के आया था कि जहांगीर को अपनी मुठी में कर लेगा वो जहांगीर के दरबार में पहुचा वहाँ पे ही कुछ टाइम तक उसने रहना शुरू कर दिया जहांगीर को हर तरह से उसने bribe करने की कोशिश की हर तरह की घूस उसको दी जो भी जहांगीर को पसंथा हर उस तरह की सेवाएं उस तक पहुचा दी यूरोप की बढ़िया से बढ़िया चीज़ें उस तक पहुचाई और फाइनली जहांगीर को इंपोर्टेट समान की ऐसी लत लगा दी कि 1615 में जहांगीर ने Britishers को permission दे दी और कहा कि जहां चाहे वहां रहो, factories बनाओ, जो करना है करो परेशान अगर कोई करे तो मुझे आ कर बता दो बस जहांगीर की एक छोट इसी डिबाण थी कि बस royal facilities जो भी है इस तरह की बस चलती रहनी चाहिए तो जहांगीर ने एक letter लिखा James First को और बोला कि आपका जो royal love है बस ये मिलते रहना चाहिए आपकी company को इंडिया में किसी भी तरह की कोई भी तकलीफ नहीं होने दूगा तो ये जो letter है ये Wikipedia में भी available है आप चाहे तो देख सकते हैं इस तरह British East India Company ने अपने trading post जो है वो establish करनी शुरू कर दी 1619 में सूरत में अपने trading post बना दी 1639 में मदरास में 1668 में बॉंबे में और कैलकटा में 1698 में भी trading post ready हो गई अब आप ये सोच रहोंगे कि Britishers trade किन चीज़ों में करते थे तो Britishers लेकर आते थे coffee और Persian horses और यहां से लेकर जाते थे cotton और silky कपड़े और इसके लावा salt peter तो इंडिया जो है वो एक बहुत ही reliable supplier था salt peter में अब ये salt peter होता क्या है basically salt peter जो है gun powder बनाने का एक बहुत ही important component है और पूरे Europe को इसकी जरुवत थी तो Britishers इसको यहां से इंडिया से लेकर जाते थे और इंडिया इसका एक बहुत ही reliable supplier था अब 1647 तक British East India Company ने 23 factories खड़ी कर दी basically इन factories का use क्या था Britishers इन factories को use करते थे गोदामों की था जहां trading का सारा सामान रखा जाता था लोग इसमें रहते भी थे और साथ में इसकी security guards भी थे इन में से तीन factories बहुत ही major skill पर बनकर तयार होगी यह factories factories कम किले जाता थे इन में से पहली factory थी Bengal में Fort William, Madras में Fort St. George और Bombay में Bombay Castle इसके बाद मुगल किंग फारुक शियार ने 1717 में Britishers की custom duty माफ कर दी उसने बुला कि आप यहां पर trade कर सकते हो बिना कोई custom duty बिना कोई tax दी हुए अब इन सब के चलते British East India Company ने धरा धर पैसा चापना शुरू कर दिया लेकिन अभी तक British East India Company एक trading company ही है इसके बाद दो बहुत ही important events हुए Battle of Plassey और Battle of Buxer जिन्होंने British East India Company को इंडिया में एक trading company से एक political power बना दिया इन दोनों topics पर मैंने already videos upload कर दी हैं आप इनको देख सकते हैं अगर आपको यह video अच्छे लगी है तो इसको like कीजिए अपने दोस्तों के साथ WhatsApp और Facebook पर share कीजिए और ऐसे ही और वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe कीजिए Thank you so much for watching books दबा